एक बात समझ लो, डॉन को पकरना मुश्किली नहीं ना मुनकिन है। अमिताब बच्चन के पिच्चर का यह प्रसिद्ध डायलोग, डॉन को पकरना मुश्किली ही नहीं ना मुनकिन है। बीते जीनों पहले, ऐसा ही एक मामला सामने आया है, जहां एक आरोपी ने तुलिंच पुली स्टेशन के वरिस पुलीस निरिक्षक शेलेंद्र नगरकर को वाटसेप कॉल किया और कहा कि डॉन को पकरना मुश्किल ही नहीं, ना मुनकिन है। मामला कुछ इस प्रकार है कि एक प्रेमी ने जन्ड दिन का केक काटने के बहाने से अपनी प्रेमीका को वसाई बुलाया। केक काटने के बार अपनी प्रेमीका को उसके घर नाला सोपारा छोड़ने के बहाने से गाड़ी में बैठा कर उसके साथ जबरन बलातकार जैसी घटना को अंजाम दिया। इस बात की जानकारी पुलिस को तब पता चली जब उस लड़की के घर वालों ने लड़की की गुमशूदगी की रिपोर्ट तुलिंच पुली स्टेशन में दर्च करवाई। पुलिस ने गुमचुदा लड़की की तलाज की तब उन्हें पता चला कि लड़की अपने गाव राजस्थान गई है इसके बाद लड़की को वहाँ से तुलिंच पुलिस टेशन ले आया गया और पूछताज के बाद लड़की ने घटना की सच्चाई बताई हाला कि घटन के समय लड़की ने अपने मोबाइल का आटोमेटिक वॉइस रुकॉर्डिंग शुरू कर दिया था इस वॉइस रुकॉर्डिंग के आधार पर पुलिस ने पुक्त आरोपी पर बलातकार तथा पोस्कों के तहत मामला दर्च कर लिया और आरोपी की तलाज शुरू कर दी इस मामले के बाद आरोपी ने अपना मोबाइल सुच्चाफ कर फरार हो चुका था लेकिन गुश दिनों बाद उसने तुलिंग पुलिस टेशन के वरिस पुलिस निरिक्षक शेलेंद्र नगरकर को वाट्सेप कॉल किया और फिल्मी अमदाज में कहा कि डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुनकिन है लेकिन मोबाइल लोकेशन के अधार पर तुलिंग पुलिस टेशन की डिटेक्षन ब्रांच की टीम ने इस नकली डॉन धननजे दूबे उर्फ जै दूबे नामक 45 वर्षी आरोपी को भाएंदर के उत्तन से गिरफतार कर लिया है